हम रीडिंग हैबिट डेवलप करने की बात कर रहे हैं और हम क्रिटिकल थिंकिंग विकसित करने की बात कर रहे हैं। तो मान लो आपने ये नेल्सन मंडेला की जो जीविका पे कहानी थी, ये आपने पढ़ी और बच्चों को पढ़कर सुनाई। तो इसके बाद आप क्या कर सकते हो? क्रिटिकल थिंकिंग विकसित करने के लिए हम प्रश्न जो हैं उन पे सब डिपेंड करता है कि हम कितना गहराई से सोच सकते हैं किसी बारे में। तो जो प्रश्न है वो हम ऐसा सिंपल तरीके से कहें तो दो तरीके के होते हैं। एक तथ्य आधारित सवाल है, यानी फैक्ट बेस्ड क्वेश्चंस। तो इस कहानी के बाद अगर मैं फैक्चुअल इंफॉर्मेशन पूछूँ, कहानी किसके बारे में थी, कब हुई, कहाँ हुई, तो ये बहुत तथ्य आधारित सवाल हैं। तथ्य आधारित सवाल जो है वो मेमोरी विकसित करते हैं, बट वो क्रिटिकल थिंकिंग सोच जो है उसको गहरा नहीं करते हैं। फिर दूसरी तरीके के सवाल होते हैं जो तर्क आधारित सवाल हैं। तो तर्क आधारित जो सवाल हैं उनसे हमारी क्रिटिकल थिंकिंग विकसित होती है। क्वेश्चनिंग की एक टेक्निक है जिसको कहा जाता है फाइव डब्ल्यू वन एच, और ये जर्नलिज्म वगैरह में ये बहुत यूज होती है। आप अपनी कोई किताब पढ़ें, उस किताब का बुक रिव्यू करना चाहें, इस तरीके से भी ये फाइव डब्ल्यू वन एच बहुत यूज होती है। फाइव डब्ल्यू वन एच का मतलब क्या है कि हम कुछ भी चीज पढ़कर उसको अगर समझना चाहते हैं या कोई घटना घटी है उसके बारे में ज्यादा जानना चाहते हैं, तो हम ये छह सवाल पूछते हैं। पाँच डब्ल्यू से शुरू होते हैं, एक एच से। डब्ल्यू से क्या होता है? व्हाट, क्या हुआ, वेयर, कहाँ हुआ, व्हेन, कब हुआ, वाई, क्यों हुआ, हु, किससे, किसके साथ हुआ, हाउ, कैसे हुआ। तो मान लो हम ये नेल्सन मंडेला की कहानी की बात करते हैं और मैंने पिछले वीडियो में आपको माइंड मैप भी समझाया। तो अगर हम फाइव डब्ल्यू वन एच के आधार पर इस कहानी का माइंड मैप बनाते हैं तो हम सबसे पहले तो यहाँ बात करें हु की कहानी है किसके बारे में, नेल्सन मंडेला के बारे में। ये कहानी कब हुई, तो उनका जीवन काल कब था, कब वो पैदा हुए, कब वो जेल गए, कब वो साउथ अफ्रीका के प्रेसिडेंट बने इत्यादि। कहाँ ये कहानी हुई। तो ये तथ्य आधारित हैं और ये फाइव डब्ल्यू वन एच जो है ये हमारे को एक अच्छा फ्रेमवर्क देते हैं सवाल पूछने का, जिससे कि हमारे को जो भी घटना कहानी इत्यादि है उस पे उसके जो बेसिक फैक्ट्स हैं वो हमारे को ठीक से समझ आ रहे हैं कि नहीं, वो ये दर्शाता है। हाउ जो है वो यहाँ इस कहानी से ज्यादा मतलब नहीं रखता है, पर फिर हम व्हाट कि हुआ क्या, हुआ क्या, कि कौन थे नेल्सन मंडेला, क्यों आज हम उनकी कहानी उनकी जीवनी पढ़ रहे हैं। और फिर जब तक हम वाई पर आते हैं कि क्यों हुआ ऐसा, कि क्यों वो जेल गए, क्यों आ, कैसे फिर आ, साउथ अफ्रीका दक्षिण अफ्रीका को आ, अपनी अपार्थीड से वो लोग, अपार्थीड मतलब भेदभाव, रंग के आधार पर भेदभाव, इससे कैसे फिर वो निकले, ये सब जो फिर जो वाई जब हम आ रहे हैं, तब हम जो है वो तर्क आधारित सवालों पे आ रहे हैं। तो इसी कहानी पे मान लिया जाए, आप अपनी सोच गहरी करना चाहते हो, सोच विकसित करना चाहते हो, तो आप जो तर्क आधारित सवाल हैं, वो जैसे इस किस्म के सवाल हो सकते थे। क्योंकि नेल्सन मंडेला बहुत प्रभावित थे गांधी जी के साथ। तो हम उनकी, हम तुलना कर सकते हैं कि उनके प्रेरणा का स्रोत क्या था, क्या उनके जो तरीके थे वो गांधी जी से अलग थे या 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 बिल्कुल वैसे ही थे। इस किस्म के प्रश्न जो है वो फिर हम तर्क आधारित जा रहे हैं। फिर हम इस किस्म के प्रश्न, क्योंकि हम लाइफ स्किल्स की बात भी कर रहे हैं यहाँ पर तो हम जीवन कौशल के बारे में बात कर सकते थे किसी भी व्यक्ति की जीवनी पढ़कर कि उसमें मानसिक गुण क्या थे। क्या ऐसी बात है कि आज हम उसकी कहानी पढ़ रहे हैं? तो जैसे नेल्सन मंडेला के लिए हम बात कर सकते हैं दृढ़ निश्चय की या सहानुभूति की। और जब सहानुभूति की बात आ रही है तो आप खुद अगर अपनी समझ और गहरी करना चाहते हो तो आपने नेल्सन मंडेला की कहानी पढ़ी, आप नेट पे ढूंढ सकते हो, आपको मिल जाएगा। आप डेस्मंड टूटू की कहानी भी पढ़िए और पता कीजिए कि साउथ अफ्रीका में ट्रूथ एंड रिकंसिलिएशन कमीशन क्या थी। तो भारत में भी अंग्रेज़ों का राज था, पर भारत और दक्षिण अफ्रीका में एक जो बहुत बड़ा फ़र्क है, वो ये कि जब हमारे को स्वतंत्रता मिली, तब अंग्रेज़ भारत छोड़ के चले गए। पर दक्षिण अफ्रीका में जो गोरे लोग थे, वो वहीं रहे। ये बहुत फ़र्क है क्योंकि जो भी अत्याचार हुआ, भारत में जो अत्याचार हुआ हुआ, पर उस स्वतंत्रता के बाद फिर अंग्रेज़ भारत छोड़ के चले गए। पर दक्षिण अफ्रीका में जो अत्याचार हुआ, जिसने अत्याचार किया वो वहीं रहा। तो इसकी वजह से जब उसके आगे सोसाइटी को, समाज को आगे चलना था तो जिनसे आपस में जिनका मतभेद था वो अभी भी साथ रह रहे थे। नेल्सन मंडेला और डेस्मंड टूटू ने कहा कि हमारे को क्षमा करना बहुत ज़रूरी है। माना कि हमारे पर बहुत अत्याचार किए गए, पर अगर हम क्षमा नहीं करेंगे तो क्योंकि हमें साथ साथ रहना है तो हम कभी शांति से लंबे अरसे के लिए साथ साथ नहीं रह सकते। तब ये ट्रूथ एंड रिकंसिलिएशन कमीशन जो थी वो बनी थी। आप नेट पे जाके डेस्मंड टूटू और ट्रूथ एंड रिकंसिलिएशन कमीशन जो है, इसके बारे में खुद भी पढ़ सकते हैं और फिर इससे जुड़े सवाल जो हैं वो फिर और अच्छे तर्क आधारित सवाल बन सकते हैं। एक और किस्म का फिर जो तर्क आधारित सवाल है वो है कि हम, ये तो हमने इतिहास पढ़ा, फिर हम इतिहास को आज के प्रसंग में जो है, आज के कॉन्टेक्स्ट में हम देख सकते हैं कि क्या दक्षिण अफ्रीका में आज रंग भेद है, क्योंकि जैसा मैंने कहा कि वहाँ पर जो गोरे लोग थे वो वहीं रहे, तो क्या आज वहाँ रंग भेद है? और इसी से जुड़ा हुआ सवाल हम पूछ सकते हैं कि भारत में तो वो अंग्रेज़ तो छोड़ के चले गए, पर क्या भारत में आज भेदभाव है जाति के रूप में, वर्ण के रूप में, लिंग के रूप में? तो ये जो है ये फिर तर्क आधारित सवाल हैं। इनका कोई तर्क आधारित सवाल जो है उनका कोई ठीक या गलत जवाब नहीं होता, वो आर्ग्यूमेंट कितना अच्छा किया गया है इस पर बहुत निर्भर करते हैं। तो आपकी आर्ग्यूमेंटेशन स्किल्स जो है थिंकिंग लाइक अ लॉयर इस तरीके की जो सोच है वो भी विकसित होती है इस इस किस्म के सवालों को आ, सोचकर। आप अपने जो students हैं उनके साथ आप वाद विवाद प्रतियोगिता भी कर सकते हैं कि कोई एक कहे कि ये ठीक था, दूसरा पक्ष ले कि ये ठीक नहीं था, और फिर वो आपस में इनके जो हैं वो तर्क दें, आर्ग्यूमेंट्स दें। फाइनली आप कुछ मज़ेदार सवाल भी पूछ सकते हैं। तो नेल्सन मंडेला तीन जेल में रहे थे, पर मुख्यतः वो रॉबिन आइलैंड, दक्षिण अफ्रीका में एक जगह है केप टाउन, उसके पास रॉबिन आइलैंड है। रॉबिन आइलैंड में उनका जेल था और ये वो सेल है, जेल की सेल है जहाँ जहाँ नेल्सन मंडेला कैद थे 27 सालों के लिए, और ये जेल है छप्पन स्क्वायर फीट की। आप एक ऑलमोस्ट पाँच बाय दस स्क्वायर फीट के कमरे में आपको बंद किया गया है। बस सुबह शाम आप थोड़ा बाहर निकलते हैं, पर अधिकतर समय आपको यहीं रहना पड़ता है। सोचिए आप पर क्या बीतेगी, और क्या फिर आप जब यहाँ से छूटेंगे तो क्या आप जो आपके ऊपर जिसने ये अत्याचार किया है, क्या आप उसको क्षमा कर सकते हैं? इसको सोच के देखिएगा। और 2019 अप्रैल में मैं और परिवार के साथ हम लोग जोहानिसबर्ग गए थे। तो जोहानिसबर्ग में ये बहुत इंटरेस्टिंग उन्होंने लगाए थे जगह जगह कि ये जो आप यहाँ स्ट्रक्चर देख रहे हैं, ये छप्पन स्क्वायर फीट का है। और ये लोग यही बात कह रहे थे आज के प्रसंग में कि आप इसके अंदर खड़े हो, खड़े होके समझ में आता है कि छप्पन स्क्वायर फीट कितनी छोटी जगह है, पाँच स्क्वायर फीट बाय दस स्क्वायर फीट मैं कह रहा हूँ कि मोटे तौर पर है। आप इसके अंदर ऐसे मन, मन, मन से सोचो कि आप इसके अंदर हो और 27 साल, क्या आप इसके ऐसी जगह रह सकते हो? और रहने के बाद बाहर आकर आप एक देश के जो है राष्ट्रपति बनो और फिर उस पे भी कहो कि अत्याचारियों को क्षमा किया जाए क्योंकि आपका ऐसा विजन है। तो ये जो है इस किस्म के सवालों से जब हम जोड़ते हैं तब हम अपनी सोच विकसित करते हैं। तो आप इस किस्म से और भी जो जो किताबें आप चुनेंगे उनमें आप इस किस्म के तथ्य और तर्क आधारित सवाल सोचें, माइंड मैप बनाएँ, अपने शब्दों में संक्षिप्तीकरण करें, पर तर्क आधारित सवाल जो है उन पे ज्यादा ध्यान दें, क्योंकि गहरी सोच, स्वतंत्र सोच वहीं से विकसित होती है।